आज मैं आप लोगों के बीच उस रीजन के बारे में बताने वाला हूं जिसके वजह से मेरे को लगता है Facebook marketplace अधिकतर ब्लॉक हो रहा है और इस रीजन को मैं किसी भी वीडियो में शेयर नहीं किया हूं, तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन इसको तो हम जानेंगे ही, लेकिन उससे पहले मैं उस कुछ पॉलिसी के बारे में मैं आपको बता देता हूँ जो कि आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर जैसे यदि आप अपने मार्केट प्लेस पर चुटकुला वगैरह ऐसे टेक्स्ट के फॉर्म में कुछ भी आप शेयर करते हैं, कुछ भी इंफॉर्मेशन हो गया या फिर कुछ भी, अगर ऐसे इस तरह का आप कुछ भी पोस्ट करते हैं तो आपका मार्केट प्लेस ये इस वजह से भी ब्लॉक हो सकता है। और साथ ही साथ यदि आपको पता ही होगा यहाँ पर नशा से संबंधित किसी भी प्रकार का प्रोडक्ट यहाँ पर सेल नहीं कर सकते। और यहाँ पर जैसे कि आपके पास कोई भी फ्रॉड की तरफ से या किसी भी का कॉल आता है और वो बोलते हैं किसी बाइक वगैरह को पोस्ट करने के लिए पैसा देने को भी राजी हो जाते हैं, और यदि पोस्ट हो जाता है आपकी वजह से किसी का नुकसान हो जाता है तो वो बंदा आपके अकाउंट के ऊपर जा कर के रिपोर्ट कर सकता है, जिससे कि आपके ऊपर Facebook marketplace से एक्शन लेगा और आपका marketplace block कर दिया जाएगा। तो आपको इस तरह का कभी भी पोस्ट नहीं करना है, क्योंकि दोस्तों बहुत लोग इस तरह के करते हैं कि पोस्ट करने को आपको कॉल करने के करने करके आपको पोस्ट करने को बोलेंगे और इसके बाद वो एडवांस वगैरह ले करके उनको ना बाइक देंगे ना पैसा वापस करेंगे, इस तरह से फ्रॉड कर सकते हैं। इसलिए आपको इस तरह का किसी का भी पोस्ट नहीं करना है, केवल आप अपना प्रोडक्ट वहाँ पर सेल कीजिए, ज़्यादा बेहतर होगा। साथ ही साथ जैसे कि और एक रीजन के बारे में यहाँ पर बता दूं कि ब्रांड प्रोडक्ट, जैसे कि किसी का ब्रांड, जैसे कि मान लीजिए एडिडास हो गया या फिर कुछ भी ऐसे ब्रांड वगैरह है, ब्रांड वहाँ पर शूज वगैरह में किसी भी का भी ब्रांड हो, अगर वहाँ पर स्टिकर वगैरह या फिर कुछ भी ऐसे लोगो वगैरह वहाँ पर लगा है तो आप ऐसे प्रोडक्ट आप Facebook marketplace पर पोस्ट नहीं कर सकते। यदि आप इस तरह का पोस्ट करते हैं तो आपका marketplace block हो जाएगा। तो हम चलिए जानते हैं अब उस रीजन के बारे में जो कि आज तक मैं किसी भी वीडियो में शेयर नहीं किया हूँ। तो आपको मेरे को तो लगता है भाई ये ना एक कहीं ना कहीं marketplace block होने का रीजन हो सकता है। जैसे यदि आपको पता ही होगा, चाहे आप मीशो या फिर ग्लो रोड या फिर शॉप वन जीरो वन का प्रोडक्ट सेल करते हैं तो वहाँ पर एक कोड लिखा होता है और उस प्रोडक्ट को काफ़ी ज़्यादा रिसेलर लोग पोस्ट करते हैं, वो भी मार्केट प्लेस पर, यानी कि हज़ारों की संख्या में लोग, हज़ारों की संख्या में वहाँ पर रिसेलर अवेलेबल हैं और उसी प्रोडक्ट को बार बार पोस्ट करने, यदि मान लीजिए आप पोस्ट किए उस प्रोडक्ट को और भी कोई रिसेलर मार्केट प्लेस पर ही पोस्ट कर रहा है और कोई रिसेलर मार्केट प्लेस पर ही पोस्ट कर रहा है, इस तरह से काफ़ी ज़्यादा एक ही प्रकार के प्रोडक्ट वहाँ पर पोस्ट कर रहे हैं। तो इसकी वजह से मार्केट प्लेस समझता है भाई एक ही प्रोडक्ट बार बार क्यों पोस्ट हो रहा है, तो ये कहीं ना कहीं स्कैम तो नहीं कर रहा है। इस वजह से भी आपका marketplace block कर दिया जाता है। और साथ ही साथ और लोग भी पोस्ट करते हैं, वो उनका भी marketplace block कर दिया जाता है। ये अब मैं आप लोगों को क्यों बता रहा हूँ दोस्तों, मेरे को लगता है ये ना कहीं ना कहीं ये reason हो सकता है marketplace block होने का, क्योंकि काफ़ी सारे रीसेलर लोग का मेरे पास डीएम आता है Instagram पे कि बोलते हैं भाई मेरा marketplace block हो चुका है, आखिर मैंने कुछ भी गलती नहीं किया हूँ। तो इस वजह से मेरे को लगता है marketplace block हो सकता है। तो आपको इस गलतियां को अब मैं आप अब आप बोलोगे यार इसको कैसे सॉल्व किया जा सकता है, तो आप क्या करना है, जैसे कि वहाँ पर जैसे आपको पता होगा marketplace सॉरी यहाँ पर जो मीशो की प्रोडक्ट होती हैं उनके नीचे एक कोड दिया होता है, उससे आप किसी भी एप्लीकेशन के थ्रू इरेज करके फ़ोटो को थोड़ा मोड़ा एडिटिंग करके बैकग्राउंड चेंज करके यदि आप पोस्ट करते हैं तो उसका जो आईडी होता है वो चेंज हो जाएगा पूरी तरीके से। अब आप उसको marketplace में पोस्ट करोगे तो marketplace को ये नहीं लगेगा कि ये वही प्रोडक्ट है जो किसी और बंदा ने पहले पोस्ट किया है। तो इसलिए आपको थोड़ा मोड़ा एडिटिंग करके आप वहाँ पर पोस्ट करेंगे, इससे और भी आपको लाभ होगा। जैसे कि किसी को भी पता नहीं हो चलेगा कि भाई यह सही सच में लगेगा कि हाँ ये कोई प्रोडक्ट सेलर है और सही में सेलर है, ये रीसेलर नहीं है। तो इस तरह से आपके पास ज़्यादा ऑर्डर भी आने लगेंगे marketplace पर। इसलिए आपको एडिट ज़रूर कर लेना है। यदि आपको एडिट करना नहीं आता तो आप बस comment कर दीजिए, मैं आपको एडिट करना बता दूंगा। यहाँ पर यदि आप बैकग्राउंड भी चेंज नहीं कर सकते हैं तो आप वहाँ पर जो कोड लिखा होता है उसको ज़रूर आप वहाँ से इरेज कर लीजिए, इसके बाद marketplace पर पोस्ट कीजिए। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने marketplace को ब्लॉक होने से बचा सकते हैं। अगर और भी पॉलिसी के बारे में और अच्छे तरीके से जानना चाहते हैं तो ये स्क्रीन पर जो वीडियो दिखाई दे रहा होगा उस वीडियो को आप देख सकते हैं और फेसबुक की जो पॉलिसी है उसके बारे में जान सकते हैं।